नहीं हो रहे हैं।
परमिशन काय की? काय की परमिशन? है, कल कहेगी बच्चा पैदा हो रहा, वो निकलने से पहले परमिशन लेके आएगा क्या? है, किसी के जाने की और आने की परमिशन लेनी पड़ेगी ये डीएम साहिबा को आज की डेट में। mukhtar ansari राजभर का बाप था, समझे नहीं? और मुझे लगता है इसलिए वो कह रहा है कि मसीहा है। और तू कौन है? तू कौन है? कीड़ा है, कभी इधर भाग जाता कभी उधर। बावजूद इस व्यक्ति को, mukhtar ansari को मार दिया गया जहर दे के, और ये सच्चाई है, जहर दे के ही मारा होगा, वो मरने वाला व्यक्ति नहीं था इतनी जल्दी।
mukhtar ansari के मौत के मामले में जो है अब सियासत तेज हो गई है। mukhtar ansari के भाई अफजाल अंसारी कह रहे हैं कि हम समय आने पर एक एक सबूत देंगे और दिखाएंगे कि उनका जो है जेल में कैसे उनको जो है जेल में मारा गया था। हमारे साथ खास बातचीत करने के लिए जो है नंदा भाई फौजी जी हैं। बहुत बहुत स्वागत है भैया।
जिंदाबाद। इतनी को छोड़ रखा है।
एक पूरे डीजीपी जो हैं ये भी आरोप लगा रहे थे, कह रहे थे कि जब जेल में जो है पिस्टल पहुंच जाता है तो जहर पहुंचना कौन सी बड़ी बात है, जांच होनी चाहिए।
हाँ हाँ, जांच तो होनी चाहिए भाई, पिस्टल भी पहुंचते हैं भाई। प्रशासन को देखो ना आप, आप प्रशासन को करो, प्रशासन नहीं अधिकारी कौन है, है उनको सस्पेंड करो, जेल के अंदर सारी चीज़ें बैठा रहे हैं, जहर पहुंचा रहे हैं, पिस्टल फैला रहे हैं और नशीले पदार्थ पहुंचा रहे हैं, महिलाएं पहुंचा रहे हैं, लड़कियां पहुंचा रहे हैं, मुजरे तक हो रहे हैं जेल के अंदर। है कौन नहीं बताओ, कितने वीडियो चालू निकले वहाँ से, चुम्मा चाटी करते हुए निकले, समझे नहीं? वहाँ से महिला जेल में से, महिला जेल में से महिलाओं का शोषण हो रहा है, मगर कहीं कोई कार्रवाई नहीं है। यहाँ से बोल दिया तो कहेंगे पकड़ो इसको यार, ये गलत कर रहा है, हाँ तुम जो मर्जी करो, तुम उनका मजा लो, सब कुछ करो, हैं, और कहो कि हमसे बड़ा कोई ऋषि मुनि नहीं है, हैं, और तुम्हें मेनका रोज चाहिए रात को, तो इससे कौन बचाएगा देश को? इतने भी ढोंगी हैं, पाखंडी हैं, इन्हें जितने भी अत्याचारी हैं, इतने बाबा हैं, मुल्ला हैं, ढोंगी हैं, जितने पाखंडी, जितने प्रवचन देते हैं, यही हिंदू मुसलमान करा रहे हैं भारत के अंदर, और कोई नहीं करा रहा। समझे? देश की आम जो जनता है, पब्लिक है, भाईचारे से रहती है, मोहब्बत से रहती है, अमन से रहती है, शांति से रहती है।
अच्छा, एक बात बताइए नंदा भाई, आप जो है mukhtar ansari को माफिया मानते हैं, मसीहा मानते हैं?
हाँ भाई, मैं मासिया, मसीहा या माफिया क्यों मानूं किसी को? ये तो यार मैं को नजरिया क्या, मैं क्या उसके घर जाके रोटी खाता था क्या?
जैसे ये एक तो नजरिया होगा।
है, मैं क्यों मानूंगा किसी को मा, माफिया वो है या मसीहा है? ये तो अदालत करती है ना फैसला। इसका मतलब है कोई व्यक्ति जेल में था, चाहे वो गलत था या सही था, उसको मरवाया गया शासन और प्रशासन से। मतलब शासन और प्रशासन कहीं ना कहीं स्वयं डरा हुआ था, मतलब इतना डरते थे किससे? mukhtar ansari से, या फिर इतना प्रेम करते थे, उन्हें लगता है कि यार इसकी मौत से हमें वोट मिल जाएगा, हिंदू मुसलमान की राजनीति करनी है। जैसे अतीक अहमद को चटकाया, वैसे इसका भी काम खत्म हो तो उसी टाइम पता चल गया था। और मैंने कहा भी था कि अतीक के बाद mukhtar ansari की बारी, और अब मैं फिर कह रहा हूँ कि इसके बाद अगर उन्हें लगता है हमारी सरकार या पार्टी कहीं लोग नहीं पसंद करेंगे, तो उसके बाद कहीं आजम खान साहब को लाइन पे ले लें, आज़म खां की भी बलि चढ़ा दें। तो मैं तो मांग कर रहा हूँ आपके चैनल के माध्यम से कि आज़म खां साहब को भी सुरक्षा प्रदान की जाए और सुरक्षा दी जाए उनको। उनको भी जेल के अंदर हो सकता है स्लो पॉइजन दे दिया जाए और उनके जो खाना मिल रहा है उनके परिवार से आना चाहिए खाना, उन्हें सुरक्षा मिलनी चाहिए, बीमार भी चल रहे हैं, समझे नहीं। और मेरे तो वैसे भी व्यक्तिगत उनसे संबंध रहे हैं, मेरे से मिलने भी आए, मैं भी उनके यहाँ गया, ठीक है नहीं। तो मैं उनके लिए विशेष तरीके से विशेष मांग करता हूँ भारत सरकार से कि उनको सुरक्षा दी जाए, उनका खाना उनके परिवार से आए, उनके परिवार के लोग दें उनका खाना, अन्यथा शासन और प्रशासन से मुझे कोई उम्मीद नहीं है, ना विश्वास रहा। जिस प्रकार से अदालत में जो मैटर चल रहा था उसके बावजूद इस व्यक्ति को, mukhtar ansari को मार दिया गया जहर दे के, और ये सच्चाई है, जहर दे के ही मारा होगा, वो मरने वाला व्यक्ति नहीं था इतनी जल्दी।
ओम प्रकाश राजभर जो है मसीहा बता रहे थे।
कौन?
ओम प्रकाश राजभर,
हाँ, उनका मसीहा भी हो सकता है, उनके राजनीतिक लोग हैं, उन्हें वोट चाहिए, उनका बाप भी हो सकता है आज की डेट में। mukhtar ansari राजभर का बाप था, समझे नहीं। और मुझे लगता है इसलिए वो कह रहा है कि मसीहा है। और तू कौन है? तू कौन है? कीड़ा है, कभी इधर भाग जाता कभी उधर, जातिवादी कीड़े हो तुम, समझे ना। इस देश के राष्ट्र के संविधान को पढ़ो पहले, जानो, समझे। कोई मसीहा नहीं था जब तक अदालत पूरा फैसला नहीं सुना देती। हाँ, गलत हुआ mukhtar ansari के साथ, मैं इसका समर्थन करता हूँ कि उनके साथ गलत हुआ, पर आप किसी को भी मसीहा, डॉन, भगवान, देवी देवता सब कुछ तुम बना देते हो, तुम ही वो ढोंगी हो। पहले जानो तब मानो किसी को। अब मोदी जी को नहीं कह रखा, वो कौन था, चंपत राय, संपत राय भूतनी का कौन था, वो क्या कह रहा, ये विष्णु का अवतार है। ऐसे होते हैं विष्णु के अवतार। कौन? मोदी। अब वो तो साइको आदमी है, ऐसे लगता है मेंटली डिस्टर्ब हो, और तुरंत ऐसे ऐसे रहेगा, एकदम यूं निगाह मारेगा। अभी देख रहा बीच में एक पता नहीं कहा
ओम प्रकाश राजभर, आरिका चौधरी और अफजाल अंसारी जब जो है जनाजे में शामिल हो रहे थे अफजाल अंसारी के, तो आपने देखा होगा किस तरह से बहस हुई थी।
नहीं, डीएम को कुछ ये दिखाना था कि मैं विशेष हूँ, खास हूँ, योगी जी की बिल्कुल खास हूँ और चुनिंदा लोगों में से डीएम हूँ, उनकी चहेती डीएम हूँ, इसलिए वो बदतमीजी कर रही थी, बदतमीजी दिख रही थी उनकी, ये नहीं दिख रही थी कि बहुत अच्छा काम कर रही हैं। आप किसी का जनाजा जा रहा,
डीएम कह रही थी कि आप जो है परमिशन लेकर के शामिल नहीं हो रहे हैं।
अरे भाई परमिशन काय की, काय की परमिशन है? कल कहेगी बच्चा पैदा हो रहा, वो निकलने से पहले परमिशन लेके आएगा क्या? है किसी का जाने की और आने की परमिशन लेनी पड़ेगी ये डीएम साहिबा को? आप मुझे बताइए, परमिशन कौन सी पीएम काय की चाहिए है? फिर घर घर गांव गांव हर आदमी को कहला आज पैदा होगा कल पैदा होगा बच्चा, इनको सरकार को ये बताएंगे, बच्चा भी डरेगा, बिना परमिशन के आने नहीं देंगे, उसे निकलने नहीं देंगे। क्या मजाक बना रखा है, है सरकार है
उनका कहना था कि धारा एक सौ, धारा एक सौ चौवालीस लागू थी।
कौन सी चवालीस है?
चवालीस कौन सी धारा एक बात बताओ मुझे। जहाँ भी आदमी जो है, एक बात तो पहले कहा गैंगस्टर है। भाई जब mukhtar ansari गैंगस्टर था तो इतने सारे लोग, लाखों लोग वहाँ रोने क्यों चले गए? हैं? मातम मनाने क्यों गए? वो तो बम पटाखे फोड़ते, होली मनाते, दिवाली मनाते। हाँ, जब भाई इतना बड़ा गैंगस्टर मारा गया, आतंकी मारा गया, देशद्रोही मारा गया, फिर लोग रो क्यों रहे हैं? देखा जैसे अभी भी वीडियो आ रहे हैं, कहीं उनके टीचर थे, उन्हें पढ़ा रहे थे, जो प्रोफेसर थे वो रो रहे हैं। हैं, कहीं महिलाएं, ये नहीं कि हिंदू भी रो रही हैं, सिख भी रो रहे हैं, ईसाई भी रो रहे हैं, हर कौम का आदमी रो रहा है, हर जाति का। तो एक बात बताओ, गैंगस्टर या आ, किसी आतंकी के लिए क्या लोग रोते हैं क्या देश के अंदर? है तो ये कहीं ना कहीं सरकार और शासन और प्रशासन कहीं ना कहीं संदेह के घेरे में आ चुका है। ये लगता है कि ये सुनियोजित ढंग से इनकी हत्या कराई गई है। ये कोई आ, अपने आप मौत नहीं है, जिसे कहते हैं स्वाभाविक मौत होना।
लेकिन कुछ वीडियोज ऐसे भी आए हैं, मीडिया के साथियों ने जो है चलाया है, जिनमें उनके पड़ोसी कह रहे हैं कि मुझे गोली मारी गई थी। mukhtar ansari का इतना खौफ था कि जो है वो बोल नहीं सकते थे, शिकायत नहीं दर्ज करवा सकते थे। अखिलेश यादव की सरकार में, कांग्रेस की सरकार में, बसपा की सरकार में, इन सब सरकारों में जो है अपराधियों को संरक्षण दिया गया, mukhtar ansari को संरक्षण दिया गया। अगर कोई उनके खिलाफ जाकर के शिकायत दर्ज कराता था, उनको जो है मारा पीटा जाता था, हत्याएं करा दी जाती थी। ऐसा आरोप उनके पड़ोसी लगा रहे थे। कई वीडियो सामने आए।
ना, वो सब मूर्ख हैं, बेअकल हैं वो। जब सरकार इनकी है, सब कुछ इनकी है, है तो भाई इतने दिन से रह रहे हैं वो, तो, तो मारे कैसे मारे गए कि भाई तुम्हें मारा नहीं जा रहा, सरकार नहीं सुन रही थी। अब तो सरकार ने सुन ली, तो सरकार ने सुन ली तो उनको सज़ा कौन देगा? अदालत देगी ना कि सरकार मरवाएगी। इसका मतलब ये है नहीं कि सरकार मरवा रही है इनको। इनका काम ही है कि पिछले कामों सरकार इसे गोली मारेंगे, उसे गोली मारेंगे। पहले उसे गोली मार के दिखाओ। जो बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी में जो तीन लोग थे, जो भाजपा IT cell के थे, मोदी जी के खास प्रिय थे, समझे नहीं, उनके लोकसभा सीट को देखते हैं बनारस को, वो बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी में एक बला बलात्कार करते हैं हिंदू लड़की का, और मोदी जी के परिवार की उनकी बेटी है वो, मोदी जी की बेटी का रेप करते हैं, बलात्कार करते हैं, उसको गोली कब मारोगे भाई? उसके घर पे बुलडोजर कब फिराओगे तीन भैंसी दरिंदों के ऊपर? इसकी कौन जवाब देगा? पूछो उनसे जो बकवास कर रहे हैं। उसको कौन देगा जो गाय माता की बात करते हैं? और वो जो था ब्रजेश, ब्रजेश करके, ब्रजेश क्या नाम था, दुबे था, मिश्र थे, तिवारी जी थे वो।
योग विकास दुबे।
हाँ ब्रजेश यार, कानपुर में जो गाय गाय माता के ऊपर चढ़ के गाय का रेप कर दिया था वो, वो तो सीसीटीवी पूरे फुटेज में आ गया था। उनको कौन गोली मारेगा? उनके परिवार पे कौन बुलडोजर फिराएगा? पूछो जरा इनसे। आप ये मत सोचो कि हम लोग ध्यान नहीं रखते इन चीज़ों का, ध्यान रखते हैं। ये पाखंडी ढोंगियों से देश नहीं चलेगा। हम ये धर्म की दुहाई तुम नहीं दोगे, और पर तुम नहीं हो कोई बाबा कोई महाराज। अब बाबा हो तो बाबा का मतलब क्या भाई? बाबा तो जाए जंगलों में जाए, पूजा करे, मठ में बैठे हैं, हवन कुंड को चलाए, भगवान में आस्था रखे। ये क्या पाखंडी बाबा है? पहने अगर तो ये राजनीति करनी है तो काय को चोला पहन रखा भाई?
है बाबा का पैंट कमीज पहन, कुर्ता पजामा पहन, बन नेता है। ये क्या ड्रामा है? अभी कोई मुसलमान होगा किसी जगह मुख्यमंत्री बना दो उसको, हरे चोले पहन ले, ताबीज गंडे पहन ले, दाढ़ी बढ़ा ले, बवंडर हो जाएगा देश में। तो कहाँ से आते हैं ये? है पढ़े लिखे लोग आए, अच्छे लोग आए। ये इस टाइम शासन कौन कर रहे हैं? एक चालीस साल भीख मांगा जिंदगी भर, वो देश की गद्दी पे बैठ गया, चालीस साल भीख मांगने वाला, पूरा देश उसका परिवार है, एक सौ चालीस करोड़ लोग उसका परिवार है, मगर पत्नी उसकी परिवार की नहीं है। पर देखिए, पहले नंबर तो ये देखा जाता है कि भाई कौन कितनी हाइट दे रहा है इन मामलों को।
हम्म।
सरकार भी हाइट दे रही है, बहुत सारे लोग भी दे रहे हैं। और जबकि उन्नीस तारीख को, लास्ट जो उन्नीस जो तारीख गुजरी है, उस पर mukhtar ansari साहब ने खुद कहा था, लेटर लिखा, जज को लेटर लिखा कि मुझे धीमा जहर मतलब कि स्लो पॉइजन दिया जा रहा है। और उसके बाद कहीं ना कहीं प्रशासन नौटंकी आई कि हरकत सी दिखाई उन्होंने, और दो अधिकारी सस्पेंड किए। दो अधिकारी सस्पेंड क्यों किए थे भाई आपने? इसका मतलब कहीं ना कहीं कुछ गलत चल रहा था जेल के अंदर, और जब गलत चल रहा था उसके बाद इनको इलाज के लिए ले गए, और उसके चार दिन बाद ही पता चलता है कि भाई mukhtar ansari जी हार्ट अटैक से मौत हो गई। भाई वो आदमी स्वस्थ था और हार्ट अटैक से तो मतलब ही नहीं, हार्ट अटैक से तो वैसे ही मर जाता जो आदमी दो हज़ार पाँच से जेल में काट रहा है पूरी रात दिन, तो हार्ट अटैक होना चाहिए होता तो जब ही हो जाता। आज ये उन्नीस साल हो गए इस आदमी को, और उसको कह रहे हो आप हार्ट अटैक हो गया है, तो ये गलत बात है। कहीं शासन प्रशासन दोनों मिले हुए हैं। और दो हज़ार चौबीस का ये जो चुनाव था, ये सबको पता था कि दो हज़ार चौबीस के चुनाव तक कहीं ना कहीं mukhtar ansari को टारगेट किया जाएगा, जैसे अतीक अहमद को मरवाया छुटभइयों से, और वहाँ पर जब मरवाया तो क्या हालत करी थी, गोली मारी सरेआम पुलिस कस्टडी में। और वो जो छुटभइये थे, जो चिल्लर खटमल जो लड़के थे, वो, वो क्या नारा लगा रहे थे, जय श्री राम, जय श्री राम, जय श्री राम। ये कौन सा धर्म है भाई? ये कौन है जय श्री राम? कौन है? गैंगस्टर है कोई? कहाँ रहता है जय श्री राम जो इन्हें कहता गोली मारो आके? हैं? धर्म क्या होता? धर्म तो उदारता है, प्यार दिखाता है, स्नेह दिखाता है, दया दिखाता है, धर्म वो होता है। दया धर्म का काम नहीं है, श्री राम का काम नहीं कि हत्या करे। और अगर कोई श्री राम का नाम लेके हत्या कर रहा है तो इसका मतलब क्या है? और सरकार पूरा उसे हीरो बना रही है, सारे अखबार चैनल सब छा दे रहे हैं। और कहीं जब रेप होता है किसी बहन बेटी का, किसी गरीब का, और या फिर मणिपुर में जैसे हुआ, किसी टीवी चैनल ने, किसी भी मेन मिस्ट्री मीडिया वाले ने दिखाया हो तो बताओ मुझे।
राजभर अब तो मंत्री बन गए हैं, वो कह रहे थे ग- पीला गमछा डाल के चले जाइए आ, किसी थाने होने में आपको जो है आ, ओम प्रकाश राजभर नजर आएगा।
हाँ, अच्छा अच्छा, पीला गमछा, ये क्या करा रखा रखा रजिस्ट्रेशन करा रखा पीला गमछा है क्या?
आप भी आप भी ऐसे चले जाएंगे थाने में, आपको थानेदार आपकी सुनेगा, कह रहे थे वो डर जाएगा थानेदार।
क्या हम तो वैसे यार, हम तो वैसे ही क्रांतिकारी, हमारे सामने राजभर आके लगा ले मंच एक बार, हम बताएं उसको, पीला नीला कच्चा गीला हो जाएगा हमसे निगाह मिलाएगा तो, समझिए नहीं? कहाँ से आते हैं पाखंडी ढोंगी?
धर्म, मज़हब, जात पात के नाम पे लोगों को गुमराह करते हैं। अरे राष्ट्र में कोई काम करने वाला नहीं है, कोई सच बोलने वाला नहीं इतनी माता
वो तो अपनी जात की लड़ाई लड़ रहा है राजभरों की, ओम प्रकाश राजभर।
कौन सी? अरे जात की नहीं है तो दल्ले हैं, भड़वे हैं, दलाली कर रहा है।
हक बोल रहा है, हक दिला रहे हैं राजभरों को,
हाँ काय का हक, काय का हक?
थाने वाने में नहीं पहुंच पाते हैं।
हाँ, थाने में हक नहीं पहुंच पा, थाने में तू ही एक दरोगा है, एसडीएम है, कौन है, अफसर है ये, कौन है, उठाई गिरे हैं ये। ये देश को बर्बाद कर रखा है ऐसे लोगों ने। कितने लोग हैं राजभर समाज के जिनकी नौकरियां लगवा दी इसने, कितनी बहन बेटियों को आगे पहुंचाया इसने, बढ़ाया है। शोषण नहीं हो रहा बहन बेटियों का राजभर समाज की, वहाँ कहीं नहीं जाएगा। और कोई राजभर समाज का युवा इसके सामने खड़ा हो जाएगा, अरे बैठ जाओ, बैठ जाओ, बैठ जाओ, बैठ जाओ, हम जिंदा हैं, तुम नहीं बैठ खड़े हो सकते। उसको कहेगा दरी बिछाइए, नारा लगाइए, यही नेता है। नेता नहीं है, दलाल है समाज के। ये ओबीसी समाज के वो दलाल है जो ओबीसी समाज को बढ़ने नहीं दे रहे हैं, ये वो लोग हैं।